हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो जैसे कि आपको पता है, एक नोटिफिकेशन आई थी Kashmir University के द्वारा Junior Assistant का एग्जाम जो है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। उसके सिलेबस को लेके बहुत सारे बच्चों के दिमाग में डाउट है। कुछ बच्चे Junior Assistant के जो हमारे साथ पहले से जुड़े हैं, जो 1500 वैकेंसीज आई थी Jkssb के द्वारा, जिसमें हमारे साथ ऑलमोस्ट 1000 प्लस बच्चे जो हैं वो क्वालिफाई कर गए थे, thanks to know your district. तो आज Kashmir University का जो एग्जाम है उसके रिलेटेड जो डाउट है, Expected Syllabus क्या हो सकता है, क्या फर्क रह सकता है, उस पर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। तो सबसे पहले बता दूं आप लोगों को, अब जेके यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर के लिए जो एग्जाम है Junior Assistant का, इसका एक Complete Course आप लोगों के लिए अवेलेबल हो चुका है ट्रिपल एस की ऐप पे। इस ऐप में जो ये कोर्स होगा, देखो इसमें हम लोग जो भी सिलेबस डिस्कस करेंगे वो सारे कंटेंट आपको इसमें मिलेगा, जिसमें Jkssb का जो सिलेबस होता है वो भी होगा, साथ ही साथ जो आपका Kashmir University का सिलेबस है वो भी होगा। अब यहाँ पे पहला डाउट बच्चों के दिमाग में आ रहा है टाइपिंग को लेके, क्योंकि जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आई थी वहां पे टाइपिंग के बारे में कहीं पे भी मेंशन नहीं था। लेकिन आ, कुछ बच्चे जो है वो यूनिवर्सिटी गए थे, उनको ये कहा गया कि टाइपिंग होगा बट डिप्लोमा नहीं चाहिए। तो अभी तक ऑफिशियली कुछ नहीं आया। तो हम लोग यहाँ पे इस चीज को मान के चलते हैं कि अगर आप लोग इसके लिए प्रिपेयर करें Junior Assistant के लिए, पहले टाइपिंग नहीं हुई थी, तो अभी की अगर बात करें, आप अपने दिमाग में रख लीजिए कि अगर टाइपिंग होती भी है तो जिन बच्चों ने पहले तैयारी करी है उनको ज्यादा डिफिकल्टी होगी नहीं। जो बच्चे तैयारी करना चाहते हैं आपके लिए टाइपिंग के हम लोगों ने लेक्चर्स जो है वो डाल दिए हैं बिगिनर्स के लिए, उसी इसी कोर्स में आप लोगों को वो मिल जाएगा। साथ ही साथ पीडीएफ Notes, और जब आपका एक प्रॉपर फॉर्मेट आ जाएगा कि ये आपका सिलेबस है, इस तरीके से पेपर कंडक्ट होगा, तो हम फिर इसके लिए आप लोगों को टेस्ट भी दे देंगे। अगर हमारे पास 3 महीने का टाइम रहा तो हम लोग इसके 10 टेस्ट आपको देंगे, अगर 3 महीने से कम का टाइम टाइम रहा तो हम आपके लिए 5 टेस्ट लेके आएंगे। अब बात करते हैं यहाँ पे सिलेबस को लेके। देखो जो जो एग्जाम आप लोगों का हुआ था 2020 में, तो उसका अगर मैं सिलेबस यहाँ पे डिस्कस करूं तो यहाँ पे ये सब चीजें जो थी वो पिछली बार मेंशन करी गई थी Kashmir University के द्वारा, जिसमें कुछ अलग से मार्क्स थे आपके एकेडमिक मेरिट के लिए, हायर क्वालिफिकेशन के लिए, ऑब्जेक्टिव टाइप रिटन टेस्ट था, उसके बाद कंप्यूटर टेस्ट था जिसमें ओएमआर होगा। तो अभी के लिए यहाँ पे कुछ भी ऐसा मेंशन नहीं किया गया, वेट कर रहे हैं बच्चे ऑफिशियल सिलेबस का। लेकिन एक बार हम सिलेबस पे नजर डाल देते हैं तो आपको थोड़ा सा पिक्चर क्लियर हो जाएगी कि क्या तैयारी आपको करनी है और क्या तैयारी आपकी सही जा रही है, या जो बच्चे अभी फ्रेशर्स हैं अगर आप लोग सोच रहे हैं तो किस तरीके से शुरुआत की जाए। देखो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि टोटल जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे पिछली बार वो थे 100, और अगर Jkssb की बात करूं तो वहां पे टोटल क्वेश्चंस थे आपके 80, 20 नंबर आपके किसके थे, टाइपिंग के थे। ठीक है, यहाँ पे अगर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन की बात की जाए, 5 सेक्शंस होंगी, हर सेक्शन के 20 क्वेश्चंस होंगे, एक नंबर आपका होगा, और टोटल जो टाइम होगा वो आपको मिलेंगे 110 मिनट्स। अब यहाँ पे यहाँ पे अगर मैं बात करूं इंग्लिश सेक्शन को लेकर, तो देखो ये सेक्शन अब आपको कुछ जानी पहचानी लगेगी, ये वही सेक्शन है, उसी तरीके का पूरा सेम सिलेबस है जो आप लोग Jkssb का पढ़ते आ रहे हैं। हम लोगों ने इसके लिए Video Lectures अपलोड कर दिए हैं इस कोर्स में, आप इसको पढ़ना अगर शुरू कर देते हैं, देखो Kashmir University का पढ़ोगे तो कोई भी रिक्रूटमेंट, मतलब अभी तक Jkssb के द्वारा भी अगर जितनी भी रिक्रूटमेंट आप उठा लो, हर एक का सिलेबस ऑलमोस्ट यही रहा है इंग्लिश का, तो आपको ये बहुत हेल्प कर देगा Jkssb के एग्जाम्स के लिए भी। और अगर इस सेक्शन की बात करूं, इसके टॉपिक टेस्ट भी हम लोगों ने डाल दिए हैं, आप लोग उसको भी अटेम्प्ट कर सकते हैं पढ़ने के बाद, लेकिन ठीक है। नेक्स्ट सेक्शन पे आते हैं जिसको लेके बहुत सारे बच्चों के दिमाग में डाउट चल रहा है। अब यहाँ पे बात करें general knowledge and current affairs, बहुत सारे बच्चों को यहाँ पे भी चीज स्ट्राइक करेगी। ये सिलेबस जो आपका यहाँ पे मेंशन है, ये है आपका एसआई Finance का सिलेबस जो कि आपका Jkssb का है। अब यहाँ पे पढ़ना क्या है जो सबसे बड़ा सवाल आता है। देखो सबसे पहली चीज फ्रीडम स्ट्रगल की बात करी गई है, डिफरेंट डेट्स एंड इवेंट्स। ये बेसिक आपकी अगर मैं बात करूं तो आपको मॉडर्न History को जो है वो पढ़ना है। इसको अगर आप अच्छे से कर लेते हैं, ये भी आपको काफी मतलब वेटेज रखता है। अगर 20 क्वेश्चन हर एक सेक्शन के बोले तो 2 से 3 क्वेश्चन तो आप लोग मान के चले आपको यहाँ पे आएगा। इसके अलावा फर्स्ट इन वर्ल्ड की बात करूं और फर्स्ट इन इंडिया की बात करूं, अब ये जो दो टॉपिक्स हैं, अब इसमें कई बार क्या होता है, कई बार इसमें ना आपका स्टैटिक डेटा पूछा जाता है, कई बार ना जो करंट अफेयर्स में चीजें चलती हैं जो आपकी एग्जाम में पूछी जाती हैं, जैसे मान लीजिए कोई न्यूज में, जैसे अभी दोहा इवेंट हुआ जिसमें चैंपियनशिप हुई जिसमें नीरज चोपड़ा ने गोल्ड जीता, ठीक है। अब हो सकता है, और ये पहले इंडियन बन गए हैं जिन्होंने टूर्नामेंट जीती। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स में पहली बार चीज हो रही है, एडवेंचर में हो रही है, डिस्कवरीज में हो रही है, तो ये चीजें ना करंट अफेयर के रिलेटेड बहुत सारी घूमती है एग्जाम में। पॉपुलर पर्सनैलिटीज की अगर मैं बात करूं तो ये जो आप लोग नाम देख रहे हैं, अब यहाँ पे आपको क्या पढ़ना है, जिसको बच्चों को दिमाग में सबसे पहला सवाल आता है, मैं आपको बताऊंगा, या फिर ये लेक्चर मैं आपके लिए एक अलग से ले आऊंगा। इसमें जितनी भी डिस्कवरीज हुई है ना आज तक, या जितनी भी इन्वेंशन हुई हैं, उनको आपको एक बार देखना है कि किसने किसको खोजा, या यहाँ पे ये सब चीजें जो है ना पॉपुलर पर्सनालिटीज की इस तरीके से आ जाती है। और साथ ही साथ पॉपुलर पर्सनालिटी आपकी करंट अफेयर, ये सेक्शन मैक्सिमम पार्ट आपका करंट अफेयर से ही रिलेटेड होगा। पिछले छह महीने के करंट अफेयर्स आपको पढ़ने पड़ेंगे, वो आपका पूरा सफिशिएंट होगा। नेक्स्ट पार्ट आप लोग देख लीजिए, ये अपने आप में ही करंट अफेयर्स है। The newspaper world, current dailies and weeklies of India, ये सब आपका इसमें आ जाता है। बुक्स एंड ऑथर जनरल, अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दो पार्ट आते हैं। जैसे देखिए कोई पॉपुलर पर्सनालिटी आ जाती है, जैसे महात्मा गांधी आ गए, या कोई आपका एक लीडर थे जवाहरलाल नेहरू आ गए, सुभाष चंद्र बोस आ गए, अगर इनके द्वारा कोई बुक लिखी गई है वो है, या फिर जो करंट अफेयर्स में बुक आपकी आज की डेट में चल रही है वो आपसे पूछी जा सकती है इस पेपर। लैंग्वेजेस की बात करूं तो देखो लैंग्वेजेस पे एक प्रॉपर लेक्चर मैंने बनाया है, इसमें आता किस तरीके से क्वेश्चन की, जैसे आपको पूछा जाएगा कि डोगरी कब ऐड की गई थी, हमारे आ, किस शेड्यूल में ये कब ऐड करी गई थी, इस तरीके के क्वेश्चन जो हैं ये आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो पेपर में फ्रेम होते हैं। नेक्स्ट पे आ जाते हैं हम लोग कैपिटल एंड करेंसीज। जो भी न्यूज में कैपिटल जो कंट्रीज चलती हैं वो आपको पूछी जाती है। जैसे अभी सूडान में बहुत ज्यादा इशू हो रहा है, आप लोग होमवर्क नोट कर लीजिए, कमेंट बॉक्स में लिख के बताना सूडान की कैपिटल क्या है। यूएनओ की अगर बात करूं, यहाँ पे क्या है, ये अब जो टॉपिक है ना, यहाँ पे आप जो देख रहे हैं इसको आप लोग मान लीजिए ये आ जाता है आपका इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल और रीजनल ऑर्गेनाइजेशन में। अब यहाँ पे आप लोग सोचेंगे कि इसमें क्या पढ़ना है, इसमें आपकी जितनी भी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जैसे यूएनडीपी आ गई, यूएनईपी आ गई, ये बहुत बार पूछा जाता है कि इनके हेडक्वार्टर कहाँ पे है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस को आपको याद रखना है। रीजनल में आपकी सार्क और एशियन स्पेसिफिकली मेंशन करी गई है, तो आपको इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लीजिएगा, क्योंकि वो आपकी हेल्प ही करेगा। नायब तहसीलदार के सिलेबस में बहुत हद तक ये चीजें आपको देखने को मिलेगी अगर आप आएगा तो। नेक्स्ट पे आते हैं वर्ल्ड फेमस अवार्ड्स। अब देखो यहाँ पे ये जो अवार्ड्स है ना, ये भी दो तरीके से पूछे जाते हैं। अब किस तरीके से आते हैं, यहाँ तो देखो जो करंट इवेंट में चल रहा है, जैसे नोबेल प्राइज मिला है, किसको मिला है, पीस के लिए किसको मिला है वो पूछा जा सकता है, किस फील्ड के लिए मिला है, क्या किया था उन्होंने, या फिर आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि मान लीजिए द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है, जो स्टैटिक का पार्ट आता है, किसको मिलता है, किस स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स में मिलता है तो प्लेयर को मिलता है, कोच को मिलता है। तो ये चीजें आप लोग याद रखना। वर्ल्ड ऑफ स्पोर्ट्स है यहाँ पे आप। अब यहाँ पे नेक्स्ट पे आते हैं, ये आपका देखो या तो बेसिक ज्योग्राफी आपकी आ जाती है, climate, crops of India, rivers and lakes यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। आप लोग फिर पॉलिटिकल फिजिकल डिवीजन देख सकते हैं, फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट देख सकते हैं, किस किस तरीके की गवर्नमेंट होती है, डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन देख सकते हैं। इसके अलावा आप लोग देख सकते हैं वापस से करंट अफेयर। ये पूरी सेक्शन अगर मैं आपको कट शॉर्ट में बताऊं तो 20 में से आप लोग मान लीजिए 10 से 15 क्वेश्चन जो होंगे वो आपके करंट अफेयर्स के रिलेटेड ही पूछे जाएंगे। टेक्निकली अगर सिलेबस को देखा जाए, role of mathematics in economics पूछा गया है, एग्रीकल्चर पूछा गया है यहाँ पे इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए, इंडियन फॉरेन ट्रेड में पूछा गया है, न्यू इकोनॉमिक रिफॉर्म्स पूछी गई हैं, इन्फ्लेशन, और यहाँ पे ये बेसिक जो चीजें हैं ना, ये आपका थोड़ा सा ही वेटेज रखेगी, हार्डली एक या दो क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे, बट आपको ये पूरी सेक्शन जो इतनी बड़ा चढ़ा के दी है ये सारी हम लोग अपने उस कोर्स में अवेलेबल करवा देंगे अभी के लिए, और जो चीजें रहती हैं वो मैं एक बार ऑफिशियल सिलेबस आने के बाद यहाँ पे कवर करवा दूंगा। नेक्स्ट पे आते हैं जनरल साइंस की अगर मैं बात करूँ, ये जनरल साइंस में आप लोग देख सकते हैं ये सिलेबस आपका सेम कॉपी पेस्ट है एसआई Finance का, सेम आप लोगों को चीजें पढ़नी है, ज्यादा इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, आपको बेसिक इसमें पढ़ना है, बेसिक क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट आप लोग देख सकते हैं mental ability test. Mental ability test की अगर मैं बात करूं, जिन बच्चों का मैथ वीक है उन लोगों के लिए एक एडवांटेज हो जाएगी अगर यहाँ पे, क्योंकि ये जो मेजर पार्ट है ये रीजनिंग है, सिर्फ आपका मैथ का एक टॉपिक यहाँ पे स्पीड डिस्टेंस टाइम ही है, आपको इसको पढ़ना होगा अच्छे तरीके से अगर आप लोग ये एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जिसको लेके बहुत सारे बच्चों के दिमाग में डाउट चल रहा है कि ये डोमेन जो है, नॉलेज जो है ये क्या है। देखो अभी के लिए इस सिलेबस में ये मेंशन नहीं है, पिछले इससे पहले जो एग्जाम था तब भी नहीं थी, जो 2020 में था तब भी आई थी। अब इसमें क्या है, office practice and secretariat secretarial duties, JK service conducted conduct rules, leave rules, RTI act.
ये सिंगल लेक्चर के अगर मैं बात करूं तो पूरा यहाँ पे है डोमेन नॉलेज की। अभी इसके लिए हम वेट करेंगे एक बार ऑफिशियल सिलेबस का, ताकि यहाँ पे अगर कोई चेंजेस हो तो आपको ये, क्योंकि ये ऐसी चीजें हैं जो आपको ना बार बार जो है हर एक एग्जाम में नहीं देखनी पड़ेगी, बाकी जो है ये हर एक एग्जाम में आती हैं। ये हम लोग वेट करेंगे कि एक बार ऑफिशियल सिलेबस आ जाए, उसके बाद हम इसको यहाँ पे डिस्कस करेंगे। अब अगर मैं बात करूं यहाँ पे, अगर आपके दिमाग में चल रहा है, नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाते हैं हम लोग। ये देखिए आप लोग जो पार्ट बी लिखा गया है कंप्यूटर टेस्ट, ये पिछले साल के सिलेबस में था। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस कितने थे, पचास, जिसमें कितना ऑब्जेक्टिव होंगे, नंबर ऑफ ऑब्जेक्टिव हर सेक्शन से होंगे दस, यानी कि इन सबके दस दस क्वेश्चंस हैं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, बहुत एक ज्यादा वेटेज रखती है और साठ मिनट का होगा। अब यहाँ पे ये आप लोग देख सकते हैं पार्ट बी जो है कंप्यूटर टेस्ट जो है वो आपका पचास नंबर का है यहाँ पे। तो ये जो चीजें हैं, अब अगर मैं इसको Jkssb के सिलेबस से कंपेयर करूं, Jkssb का सिलेबस अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं तो Jkssb के सिलेबस में जनरल इंग्लिश ऑलमोस्ट सेम होती है, जनरल अवेयरनेस में थोड़ा बहुत कम एज कंपेयर टू जो हमारे Kashmir University का है उससे बहुत कम सिलेबस होता है। न्यूमेरिकल एंड रीजनिंग एबिलिटी में यहाँ पे थोड़ा सा मैथ आ जाता है, लेकिन इसमें नहीं है। बेसिक कंसेप्ट अगर बात करूं तो ये जो सिलेबस है ये दोनों ऑलमोस्ट आपके सेम ही है। और इन सेक्शंस की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको कंप्यूटर और इंग्लिश तो दोनों की जो है वो सेम ही देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग ऑफिशियल सिलेबस का वेट करने से बेटर है कि तैयारी शुरू कर दीजिए। हम लोग यहाँ पे इस कोर्स में हर एक चीज जो है प्रोवाइड कर देंगे। इस कोर्स की फीस टोटल जो है वो पाँच सौ रुपये है। अभी अगर आप लोग कोड जो यूज करेंगे TRIPLE S का तो आपके कोर्स चार सौ रुपये में मिल जाएगा, जिसमें आपको हर एक चीज मिल जाएगी। टाइपिंग के लिए भी हम लोग बीच में से कंटेंट नहीं हटाएंगे। अगर मान लीजिए आपके जेके Kashmir University ऐड भी करती है टाइपिंग को, तो भी आप लोगों को एक एडवांटेज हो जाएगी। हम इसको नहीं हटाएंगे अभी के लिए। अगर इनकेस ऑफिशियल सिलेबस आएगा और उसमें कोई ऐसी चीज है जो नहीं ऐड हुई है तो वो आपके इसी सिलेबस में ऐड कर दी जाएगी। तो ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं आप हमारे साथ कर सकते हैं। फिर अपनी तैयारी को एनालाइज करने के लिए आप लोगों के प्रॉपर टेस्ट जो है वो कंडक्ट करवाए जाएंगे। अभी के लिए हम वेट करेंगे सिलेबस का, बट कोर्स आपका अवेलेबल हो चुका है। आपको ऑलमोस्ट ढाई सौ तीन सौ लेक्चर आपको मिल चुके हैं, आप उसकी तैयारी शुरू कर सकते हैं अपने एंड पे। बाकी मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। जो लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं, देखो वैकेंसीज अभी अभी Jkssb जैसे पेपर नहीं करवा रहा, तो ये अगर आपके सामने एक अपॉर्चुनिटी आई है तो मैं आपको ये कहूंगा कि इसको जरूर कोशिश करें कि ग्रैब करने की और, और अपना एफर्ट ज्यादा डालें। इससे होगा क्या, इससे आपका ये सिलेबस अगर एक बार कंप्लीट हो गया तो ये आपको बहुत हेल्प करेगा बाकी एग्जाम्स में भी। तो चलिए आज के लिए सर इतना ही, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। अगर जो आप लोग ये लेना चाहते हैं कोर्स तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, या फिर आप हमारी ऐप को डाउनलोड करके भी इसको ले सकते हैं। तो okay guys, bye bye, take care, all the best. मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। और जो बच्चे कह रहे हैं जे एंड के बैंक के लिए, तो आपको बता दूं जल्दी ही मैं इस पे भी अब बात करूंगा। इसके बारे में मैं प्रॉपर अपडेट आप लोगों को दूंगा कि कब ये वैकेंसीज आ सकती हैं। तो आज के लिए सर इतना रखते हैं, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। Have a nice day, bye bye, take care, all the best.